हुलो फ्रेंस मैं उस्वरत हमएरा चैनल में आपका स्वागत है थैंस आज मेरा हाद में यह बॉटल ट्राप है यह मैंने सुप्रिम कंपनी का लिया हूं फ्रेंड्स यह बॉटल ट्राप को कहां फिट केका जाता है और कैसा उसको फिटिंग करना चाहिए और फ्रेंस इसको के लिए प्रोवीजन कैसा होना चाहिए इसका बारे में आज मैं इसको फिट करके इस वीडियो में आपको बताऊंगा फ्रेंट्स अगर आमरे चैनल में नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल लाकिन को दबा के आल पे कर दिजिए ताकि जो भी वीडियो मों अप 250 रुपीज आया है फ्रेंट्स अभी इसको खोलेंगे यह फ्रेंट्स एक प्लास्टिक कवर का अंदर यह सभी था सामान इसको देखेंगे क्या-क्या कैसा-कैसा है यह पहले आपको देखाता हूं में पहले तो यह जो है आपको कभी भी ओस्ट कपलिंग ब्लॉक हो गया त इसको क्लीन कैसे करना है फर्ट देखेंगे क्लीन करने के लिए यह इसी तरहका फिक्स रहता है आपको कुछ भी नहीं करना है की और जो भी कचड़ा रहेगा इसका अंदर रहेगा और इसको फिर खोल के इसको क्लीन करके फिर इसको इसी तरह का आपको लगा दना होगा क्योंकि और बाकी कुछ खोलना नहीं है अगर कभी भी ब्लक होता है पानी नहीं जाता है तो शिरिफ इसी को ही खोलना है फ्रेंट्स यह स्टील का जैसे चीपी फिटिंग देखता है यह क्या है यह थोड़ा सा बहुत कौम दाम है क्योंकि वह ज्यादा होता है इसमें मैंने सुप्रीम का 250 रुपीस मेरे को यहां आया है हमारा एरिया में यह मारे फी 32 बोले तो आपका एरिया में उसका अंदर ही आ सकता है इसक में इसको क्लीन को डिफरंड दिया है कि एक ओन्यों डिफरंड जैय क्या जैसे दोढ़ा साफाने कंग का यह क्या है जो क्ली構च आए suis करए इसको ऊपानी करने से पहले जो रभार वासर है यहीज का प्रेश को बन करता है इसको करता करके फिर आपको इसका अंदर जाके को ठ्रिश करके करना है और अभी व defe основ का इसको आपढ़े हैं और दूसरा चीज क्या है फ्रेंज यह जितना हाइट का जहां पर वेस्ट कप्लिंग लगा है जहां पर टाइट करने के बाद आपका देखना है आपका वाल में जो पाइप है वेस्ट पाइप दिया गया है वह 40 mm का होना चाहिए यह वासर 40 mm पाइप में जैसे कमड का बेंड है इसी तरह का वासर रहता है यह 40 mm पाइप जो वाल में लगा जाता है उसमें यह रबर वासर जो है अच्छा से पूस हो जाएगा और फ्रेंज इसको कवर करने के लिए यह जो प्लांज दिया हुआ है उभी पीवीची का प्लां देखाता हूं यह कभी भी इस तरह का वर्टिकल में रहना है अभी वासर को कभी भी वासर मिश नहीं होना यह जितना वासर है सभी मिश नहीं होना आपको इसका साथ जाके इसको टाइट करना है क्योंकि फ्रेंज से यह वाल को जाने के लिए ऐसे टाइट कर दिया तो हाथ से अभी टाइट रहता कोई पाना नहीं चाहिए यह आपका वाल में जो पानी आके फिर इसमें जाने के लिए आने के लिए जो वश्ट कप्लिंग को टाइट होता वह भी सेम ऐसे ही आपको टाइट करना पड़ेगा देखे इसी तरह का पानी यहां वास्वेशन से इसमें आता है और इसको होके फिर यह आउटलेट जो वेस्ट पाइब को जाता है फ्रेंस यह क्या है इतना लंबा दिया हुआ है अगर आपको जागा का हिसाब से हाइट कम है तो इसको कट करन पड़ेगा कट करें तो चोटा हो जाता और इसको को भी डिस्टंस अगर ज्यादा कम है तो इसको भी कट करना पड़ेगा यह लंबा लबा लेंथ दिया हुआ है फ्रेंस यह स्टांडर्ड में दिया है क्योंकि आपको कट करके आपका जो प्रोवीजन है इसकी हिसाब से इ इसको लगाने को नहीं होगा इसके लिए अलग से आता है उसका भी वीडियो अप्लोड करूंगा और दूसरा चीज गया है मैंने आपको क्लीनिंग का बताया इसको फिटिंग का वह साधा यह कोई आपको इसमें ज्यादा टेंशन लेने की जूरूत नहीं है एक आरी ब्ले अगर अलग लेना है तो आपको हडवर स्वभ में जाना पड़ेगा और दूसरा चीज क्या है यह हम जो ढलते हैं वासवेशन से अम वह सब्दा यह और और नहीं हो जाता है कुछ दिन होने के बाद लेकिन यह लगाने के बाद यह स्ट्रीम का अच्छा व्रंड का है और और आच्छा क्वालिटी भी है और फ्रेंस इसको अच्छा से लगाए तो यह बहुत दिन तक रहेगा आपको कुछ भी नहीं करना है आपको शिरिफ इसको खोल के आपको क्लीन करना पड़ेगा जब भी आपका वास्पेशन में पानी पास नहीं हुआ या तो कोई ड्रेनेज सुप्रीम का भी ओष्ट पाइब जो आता है वो भी एट रुपे से आता है अगर कोई कंपनी डाउन बाले 40 रुपे तक भी आता है जो कि क्वालिटी कम अच्छा नहीं रहता है जिसके वह थोड़ा सा धूप अगर कहीं धूप के जागे पे लगाए तो वह पाइब करके आपको देखाता हूं फ्रेंच देखिए यहां पर वास्विशन लगा है डाइनिंग में फ्रेंच क्या है इसका यहां पर लगा सकते है या ने लगा सकते आपको देखाता हूं फ्रेंच देखिए यह पाइप यहां पर उसका जो आउट्लेट है यह इसी जागे पर हो अब यह जो कपलिंग में ताइट करते हैं देखें कि है कि इसको अच्छा से करते हैं हाथ से होता है और यह यहां भी होता तो भी हो जाता कि यह यहां पर लगता है ऐसे इसको लगाना है और इसका जो प्रविजन अगर मान लेजिए अगर यहां भी होता तो भी चला जाता इसको क्ट करना पड़ेगा यह देखिए मैं आपको बोला था इसको कट करके आपको बिल्कुल ऐसे ही लगाना है देखिए ऐसे ही कि यह आपको मैं बोला था यह जो वासर है यह सवाइंच पाइप में इजी से जाएगा देखें प्रिंश मैं आपको देखाता हूं पहले क्या करना है यह वासर को इसका अंदर डाल देना है यह वासर देखें पहले चला गया फिर आपको यह पाइप को लेखें इसी तरह अंदर डाल देया तो रुख जाएगा अगर यह स्ट्रेट यहाँ पर होता तो यह पाइप को थोड़ा सा कट करना पड़ता फिर आपको यहाँ पर इसको फिटिंग कर देते तो यह से हो जाता क्योंकि यह प्रोविजन बराबर नहीं है इसलिए आपको ध्यान रखना है कभी भी वास्वेशन का पाइप वह तो इसका जो बॉटल ट्राप को लगाने के लिए यह जो वेस्ट पाइप यह जो पाइप यह 40 mm पाइप भी सीधा बात्रूम में जाके नन पाइप रहना चाहिए 40 mm में यह करेक्ट फिट होता है और यह वाल में वास्वेशन का चाहिए यहां रहना तो यह फिटिंग हो जाएगा लेकिन हमने पहले से इसको रंग रखा है पहले इसने को बनाया था इसको जो की एक साइड में रखा है जिसके विसे इसमें बॉटल लगाने के लिए कभी भी जो वास्वेशन का जो आउटलेट है बिल्कुल सेंटर में अब इस आम देखेगी यहां पर हो तो यह ठीक से पूस्ट नहीं होगा जिसको लिए इसको करने के लिए एक अक्षन है कर सकते हैं क्रास में भी लगा सकते हैं अगर इस तरह का क्रास हो पातों कैसे लगाता है अगर देखें इसको विए फिटिंग करने के लिए दो लिया हूँ फोटी एमम का अभी मैं इसको क्या करूंगा इसको सीधा रखके इसको पूस्ट कर देबाए अभी फ्रेंस आभी और एक एलप चाहिए हमको इधर रखना है इसका साइच में रखन तो इसको हमको क्या करना है और एक एलप में फोटी में पाइप है इसको मैं पहले से पूस्ट कर देता हूं और इसके बाद है फिर आपको इस अलबेंट देके लगाना पड़ेगा इसको नहीं तो लिकेज होगा बिल्कुल आपको इसका साइज में रखना है क्योंकि यह दर से ऐसा आएगा ठीक है अब यह इस तरह का प्रूस हो गया तो अब यह इसको इसी से फिट कर सकता है फ्रंच इसको फिट करने के लिए आपको देखेए पहले तो आपको कितना साइज का चाहिए वह आपको पहले देखना है यह इसको भी हमको यह पाइप को कट करना पड़ेगा आपको साइज के हिसाब से पाइप कट करना है कि यह हो गया कटिंग हो गया अब हमको इधर फिटिंग होता है पहले से अमें एक चीज आपको देखा दा हो इसमें कटार है फ्रेंस के यह मोटा क्या है कुप्लिंग की तरब रहेगा और यह पाइप की तरफ देंग करता है क्योंकि कुप्र करता है करें कि प्रेस करके लेके आता है ब्लोक करता है अब इसको फ्रिफ फोल्स में लगाना है सटाइट कनी करना है कि हमको ये एस्टेक्षन पाइपए जिसको आपको क्या करना है इसे अंदर थ्टा से जाएगा इतना जाएगा इसका अंदर भी ट्थाने चायेगा खूछ norm क्या कि फूर्ला साधर भार हुआ चलेगा कि तहीं केosph कि पहले जो वाल की तरफ रहे गां अभी क्या है ये बाहर है इसलिए प्लांज दिख रहा है नहीं तो वाल में अच्छा दिखता है फ्रेंस यह लगा सकते हैं लेकिन इसको थोड़ा सा क्या है इस्ट्रा फिटिंग चाहिए इसका पूश करेंगे और इस तरफ यह मोटा वी स्लोर करके लिए की यह प्रेस करके लेकि आएगा और अम कपलिंग को डालेंगे कि यह कप्लिंग को डालना पहले और यह मोटा तरफ जो है कप्लिंग की तरफ रखना ऐसा इसको रखना है इसको आपको पहले फिट करना है इसको पहले कोल देना है अभ Battle रखे這ओ मेजरेमेट कर दो इसे तरह न चाहिए ठीक है ऐसे रहना ना कि क्योंकि गर्ण्सते है मेरे को इस फोड़ा साल यह वासर लूज होता हैयहlier इसलिए हम को क्या एक करना है इसमें थोड़ा सा पाइप देना पड़ेगा आगे चाहे तो आप वो बिल्कुल इसका लेबल में कट कर सकते हो अब वो यह वासर को पहले हम अंदर डाल देंगे जैसे कमोड में लगता है वासर इसी टाइप का लेकिन यह 40 mm पाइप के लिए अब हम इसको क्या करेंगे जो पाइप को अंदर अच्छा से पूश करेंगे अगर यह वाल में रहे तो प्लांच जिसें से लग जाता है अगर यह वाल का अंदर ज्यादा पाइप बाहर नहीं आना तो इसी साब चाहिए आपको रखना है क्योंकि यहां पर जो यहां पर रखाया अंदर पाइप ज्यादा अंदर नहीं होना तो यह पानी को अटके जा इसलिए अंदर पूरा नहीं घोशा ना है तूछ और चुछ सा कट करना पड़ेगा अब तीक है इसको भी ये पाइप को भी थोड़ा सा कट करना ने पड़ेगा चलेगा क्योंकि अंदर थोड़ा सा आजस्टिंग करने के लिए दखाओ पहले इसको उपर को टाइट करता है उसके बाद यह वासर को ठीक से लगा के इसको टाइट करता है यह सब ही कपलर को हाथ से ही टाइट होता है वासर ठीक से नहीं लग रहा है इसलिए इसको अब यह लग गया अब यह लग गया है और यह जो है क्लिनिंग के लिए यह है अब मैं पानी चल करूंगा कि देखें पानी इती से जा रहा है कुछ भी प्रॉलम नहीं है लेकिन इसको ऐसा लगाने से फोड़ा सा अच्छा नहीं दिखता है अगर इसलिए कभी भी आप प्रोवीजन बनाते हो इसको वाल में करेक्ट वासरेशन जहां फिटिंग होगा उसी का सेंटर में उपर से वान फिट छोड़के रखे तो बिल्कुल बराबर फिटिंग होगा और यह आडा तरह रहा तो इसको फोलना क्लिन करना फोड़के प्र्वामन फिलिक नहीं आपका सामने में मैंने फिटिंग क्या सब्सक्राइब कोई फिटिंग और इसी तरह है यह इन्युक और यह सब्से कमदम का है यह आच्छा टिक्निक है यह कितना अच्छा लगा यह अगर इधर होता तो और अच्छा लगा चानल को सस्काइब करना ना बुलना लाइक टो फ्रेंड से एक जो रख गनाज के लिए इतना है